चलिए आज बनाते हैं चावाल के आटे और मैदे से ये रैस्पी सबसे पहले दोनों को बराबर मात्रा में बाउल में डाल ले और फिर उसमें कलॉंजी अजवाई नमक और घी डालकर गूत लीजिए अब थोड़ा सा घी लेकर अच्छे से इसको फ्लफी होने तक फेटिए और इस तरीके से बेल कर एक एक लेयर उपर रखती जाएं और घी लगाती जाएं जब तीन से चार लेयर हो जाएं इसके बाद हम इसको लाश्ट में इस तरीके से फोल्ड करेंगे लाइक दिस और इसके बाद फोल्ड करने बाद फिर से इसको आप बेल लीजिए और इस त जाल लिए उसको भीगो दिया था इसके बाद जब आप दूद पकाईए तो उसके उपर अपना दाल का पगवाना रख दीजिए और जैसे से दूद पकेगा वैसे वैसे आपकी दाल कचिल का अलग होने लगेगा ट्राय जरूर करिएगा तो यहां पर मैंने दाल को पीस लिय है अब इसमें आप डालिए पालक, खारा धनिया, हारा मिर्चा, नमक, नान मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हेंग और यह इस तरीके से आप चल्दे बना लीजिए और उसके उपर मैंने यहां पर पनी ग्रेट किया है तो यह सौफ शौफ चल्दे आप जरूर बनाईएग रेस्पी पसंदाते शेर जरू करेगा झाले बनाईएग जरूप बनाईएग जर चल्दे बनाई है तो यह दो समय प्संदापि नहां जरू है झाले यह जरूर और बनाईएग, और दो श बनाईशर आप पनाईपिस से सको कि ऑचा एच तरेगल आप मैंने पाउडर पुड़ीस झाबर दो पनाईग जरूर अग झाल झाल